हेलो दोस्तों, sonata software की बात करेंगे। September 8 को आप देखेंगे share price अचानक से गिर गया होगा, तो घबराना नहीं है, ये यहाँ बोनस का एडजस्टमेंट स्टॉक में हुआ है। मैं यहाँ पर आपको डिटेल में बताता हूँ। वन इस टू थ्री के रेशियो में बोनस डिक्लेयर हुआ है, मतलब अगर आपके पास तीन शेयर है तो आपको एक बोनस शेयर sonata software का मिलेगा। मैं यहाँ पर लाइव आपको मैं एक्सेल में भी बता देता हूँ। September 7 को आप देखेंगे 717, 717 में स्टॉक प्राइस बंद हुआ है, ठीक है। तो September 8 को आपको share price जो है नीचे आपको देखने को मिलेगा, ये कुछ 537.8 में खुलेगा। तो और जिस हिसाब से ट्रेडिंग रहेगी 550 के आसपास या 520 25 के आसपास यहां पर रहेगा। तो ये आपको बोनस एडजस्टमेंट हुआ है। अब इसका एग्जांपल भी आपको बता दूं। फॉर एग्जांपल आपके पास 717 रुपए है तो एक शेयर, तो आपके पास समझ लीजिए 30 शेयर है और आपका टोटल 21,510 का, मतलब ये हाइपोथेटिकल अप्रोक्सीमेटली एग्जांपल है, ये आपका टोटल इन्वेस्टमेंट बैठ रहा है। तो आपको 10 शेयर मिलेंगे, 30 शेयर है तो आपको 10 शेयर मिलेंगे, मतलब हर 3 शेयर पर एक शेयर मिलेगा। ओके, अब दूसरी चीज है फ्रैक्शनल पर, क्योंकि फ्रैक्शन पर भी बहुत क्वेश्चन आते हैं। समझ लीजिए 30 शेयर है आपके पास, लेट से 32 शेयर हो गए, तो भी आपको 10 शेयर ही यहां पर मिलने वाले हैं। लेकिन आपको कुछ यहां जो फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन के हिसाब से आपको कुछ स्टॉक्स जो है, जो पैसे जो है स्टॉक्स के जगह में आपको कुछ पैसे मिल जाएंगे। तो सिमिलरली अगर आपके पास 3 शेयर है तो आपको एक शेयर यहां पर मिलेगा, एक बोनस शेयर मिलेगा, तो टोटल 4 शेयर आपके पास हो जाएंगे। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। 6 शेयर है तो 2 बोनस शेयर मिलेंगे, 9 शेयर है तो 3 बोनस शेयर मिलेंगे, 10 शेयर है समझ लीजिए, यहां एग्जांपल देता हूं, 10 शेयर है आपके पास तो भी आपके पास 3 शेयर आएंगे, ठीक है। तो जो एक शेयर का जो रहेगा वो फ्रैक्शन, तो उस पर पेमेंट फ्यूचर में हो जाएगा, जो जनरली बोनस में हो जाता है, उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। अब बोनस क्रेडिट वो उसी दिन नहीं होने वाला है, share price भले ही कम हो जाए, आपके जो डीमेट है उसमें भी लॉस दिखा रहा होगा, लेकिन ये एक्चुअली में लॉस नहीं है, ये बोनस के कारण ये एडजस्टमेंट हुआ है। तो थोड़ा समय लेगा डीमेट में रिफ्लेक्ट करने के लिए, और मैक्सिमम से मैक्सिमम 24 September तक ये जो बोनस शेयर है उससे पहले ही एक्सपेक्टेड है, लेकिन मैक्सिमम से मैक्सिमम जो बोनस शेयर है वो क्रेडिट हो जाएंगे जो भी, जो भी आपके डीमेट अकाउंट है वहां पर। अब एलिजिबल आप है कि नहीं वो भी आपको समझना है। अगर आपके पास शेयर 7 September या उससे पहले है तो ठीक है, अगर आप 8 September को लेते हैं तो आप एलिजिबल नहीं है। तो कंपनी बोनस दे रही है जैसे इस बार, उसके अलावा डिविडेंड के लिए भी जानी जा रही है। जैसे पिछले साल 21 रुपीस का डिविडेंड था, तो share price ने 400 रुपये 500 रुपये भी देखा है, तो उन इन्वेस्टर्स को तो जो डिविडेंड यील्ड है 5% के आसपास की मिल गई है। उससे पहले उन्होंने 14 रुपीस का डिविडेंड देखा दिया हुआ है, उससे पहले भी आप देखेंगे तो 20 रुपए के आसपास का डिविडेंड दिया हुआ है। तो एक कॉन्सिस्टेंट डिविडेंड स्टॉक रहा है sonata software. अगर मैं ग्रोथ की बात करूं पिछले 10 सालों में तो कंपनी ने ग्रो भी किया है। आप देख सकते हैं रेवेन्यू 1300 करोड़ के आसपास था फाइनेंशियल ईयर 13 में, और यही रेवेन्यू अगर आप अभी देखेंगे चार गुना बढ़ गया है, 5553 करोड़ रेवेन्यू यहाँ पर आपको देखने को मिला है, इंक्रीज हुआ है। 59 करोड़ से एबिटा 566 करोड़, ये भी 28 परसेंट सी के हिसाब से ग्रोथ यहाँ हुआ है। अब अगर हम रेवेन्यू, अगर हम बिल्कुल लेटेस्ट बात करें तो भी देखिए 323 करोड़ से रेवेन्यू 436 करोड़ यहाँ हुआ है sonata software में। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिल रही है। आप हमारा जो जो चैनल है Telegram चैनल, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। एबिटा आप देखेंगे 30 परसेंट से थोड़ा घटा है 26.6 परसेंट, लेकिन ये IT sector में सब जगह में ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिलेगा। बाकी प्रॉफिट 76 करोड़ हुए हैं। अगेन मार्जिन यहाँ पर कम हुए हैं, मार्जिन कम होने का बहुत बड़ा रीजन है यहाँ पर जो एट्रिशन है, एट्रिशन बहुत IT sector में हो रहा है। फिर बिजनेस ग्रोथ को लेकर भी थोड़ी सी हर IT company में ऐसा ही आपको देखने को मिलेगा। बाकी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड मजबूत है, आप यहाँ देख सकते हैं। अगर इंटरनेशनल बिजनेस देखें 39 percent, domestic business 43 percent, return on net worth ये भी मजबूत है। तो ये सब कुछ मजबूत आंकड़े हैं जब हम sonata software की बात कर रहे हैं। लेकिन क्या कंपनी सस्ती है, महंगी है, वैल्यूएशन? तो देखिए अगर आप पिछले पाँच सालों का मीडियन वैल्यूएशन देखेंगे, ये वाली लाइन जो आप देख रहे हैं, तो ये 16.4 के आसपास है। प्राइस अर्निंग रेशियो जो होता है ना, प्राइस डिवाइड बाय अर्निंग 16.4 के आसपास है। और अभी आप देखेंगे जो sonata software का जो पीई है वो 18.9 के आसपास है। तो अपने हिस्टोरिकल लेवल से थोड़ा सा महंगा तो बिल्कुल है sonata software. तो अगर कोई एक अच्छा खासा करेक्शन आता है तो फिर एटलीस्ट वैल्यूएशन को लेकर थोड़ा कंफर्ट उस समय में हो सकता है। वैसे कंफर्ट अभी हो भी सकता है क्योंकि एक टाइम में वैल्यूएशन 35 तक चला गया था। फिर IT stocks 2022 में अच्छा खासा उन लोगों में आ, हमने देखा है कि IT stock चाहे वो टीसीएस हो, एचसीएल हो, टेक महिंद्रा, इन्फोसिस, सब गिरे हुए हैं अपने जो पीक लेवल थे, जो बिल्कुल जनवरी के आसपास थे। और अभी आप सितंबर में देखेंगे तो उस हिसाब से आप देखेंगे तो एक अच्छा खासा करेक्शन है ही। बट वैल्यूएशन करेक्शन अगर हिस्टोरिकल अगर देखा जाए तो थोड़ा बहुत अगर अगर गिरता है तो यहाँ पर और ज्यादा कंफर्ट हो सकता है इन्वेस्टर्स को। बाकी ग्रोथ आउटलुक स्ट्रांग है, बिजनेस में हाई मार्जिन्स हैं, उनके जो डीएसओ डेट्स डेज हैं वो कम हो रहे हैं, वो एक पॉजिटिव चीज आप देख सकते हैं। Cash generation, cash position company के पास है, इसीलिए डिविडेंड और बोनस भी आ रहे हैं। बाकी return on capital report, return on equity मजबूत है। तो ये सब कुछ पॉजिटिव चीजें हैं sonata software के ऊपर। बाकी ग्रोइंग कंपनी है, लेकिन IT company पर अभी टेम्पररी थोड़े कहते हैं ना, थोड़े से प्रॉब्लम्स अभी चल रहे हैं एट्रिशन और रिलेटेड, तो वो सब चीज़ों को भी इन्वेस्टर्स को ध्यान में रखना है। क्वार्टर टू आएंगे तो क्वार्टर टू में हमको और ज़्यादा हमको डायरेक्शन मिलेगा sonata software पर। तो मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दोस्तों।